Hi hello friends, Seema's best kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी टोफू पनीर की रेसिपी। टोफू पनीर सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। टोफू पनीर का सेवन खाने में ज़रूर कीजिए, हेल्दी है, टेस्टी है, रेसिपी भी बहुत ही सिंपल है। तो मैं आज आसान तरीके से आपके साथ टोफू पनीर की रेसिपी शेयर करूंगी। तो सामग्री कम लगती है, बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए मेरा वीडियो लास्ट तक आप ज़रूर देखिए। टोफू पनीर की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। टोफू पनीर बनाने के लिए पहले हमें टोफू पनीर चाहिए। तो यही है टोफू पनीर। तो टोफू पनीर बहुत ही सॉफ्ट और नरम होता है। तो टोफू पनीर इस पैकेट में मिलता है। तो मैंने इस पैकेट को ख़रीदा था। तो टोफू पनीर पानी के साथ मिलता है इस पैकेट में। क्योंकि इस पैकेट में पानी क्यों डालते हैं? क्योंकि पनीर ख़राब नहीं होता। टोफू पनीर पानी के साथ ही पैकिंग करते हैं। तो घर पर लाने के बाद जब आपको बहुत दिन बाद जब सब्जी बनानी है तो आप रोज़ टोफू पनीर का पानी चेंज कीजिए और दूसरा पानी डालकर टोफू पनीर को रख दीजिए फ्रिज में। तो टोफू पनीर ख़राब नहीं होगा और स्मेल भी ख़राब नहीं आएगी। तो चलिए टिश्यू पेपर से हम पानी पोंछ देते हैं। पानी पोंछने के बाद हम चाकू से कट कर लेते हैं पनीर को। पनीर बहुत ही नरम होता है, हल्के हाथों से हमें कट करना है। टोफू पनीर सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप इसका सेवन खाने में ज़रूर कीजिए, हेल्दी है, टेस्टी है। आप अपने पसंद के अनुसार बड़े या छोटे साइज़ में कट कर सकते हो। तो बहुत ही नरम होता है पनीर, हल्के हाथों से हमें कट करना है। तो कट करने के बाद हम पनीर को मैरिनेट करेंगे। जो हम रेगुलर पनीर खाते हैं वैसा पनीर नहीं होता है, थोड़ा सा सॉफ्ट और नरम रहता है टोफू पनीर। तो एक प्लेट में हम टोफू को रख देते हैं। तो कोई सामग्री ज़्यादा नहीं लगेगी, सिंपल तरीके से हम पनीर को मैरिनेट करेंगे। इस टोफू पनीर में आप दही भी डाल सकते हो मैरिनेट करने के लिए, लेकिन मैं आज दही नहीं डालूंगी, सिर्फ थोड़े से मसाले डालूंगी। तो थोड़ी सी हल्दी डाली है, थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला, जो घर में है वही मसाले डालने हैं। और हल्के हाथों से हमें इसे मिक्स करना है, हाथ नहीं लगाना है या चम्मच भी नहीं लगाना है, ऐसे ऊपर नीचे हमें प्लेट में करना है। तो टोफू टूटता है, इसीलिए हमें ऐसी प्रोसेस करनी है। तो पैन भी यहाँ गर्म हो चुका है। पैन में हम दो तीन चम्मच तेल डालेंगे और जो मैरिनेट करके रखा था पनीर, पनीर को हम फ्राई कर लेते हैं। सिर्फ एक या दो मिनट के लिए हमें फ्राई करना है। हल्के हाथों से इसे मिक्स करके रहना है।
ज़्यादा रगड़ कर हमें मिक्स नहीं करना है, नहीं तो पनीर टूटेंगे। पनीर बहुत ही सॉफ्ट और नरम होता है टोफू पनीर। थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद हमें पनीर को निकालना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता, फटाफट फ्राई होते हैं पनीर। तो फ्राई हो चुके हैं, तो चलिए निकाल लेते हैं एक प्लेट में। पनीर निकालने के बाद उसी पैन में हम तेल डालेंगे। तो उसी पैन में हम सब्जी बनाएंगे टोफू पनीर की। आप तेल की जगह बटर का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं आज बटर नहीं तो तेल डालूंगी। तो तेल दो तीन चम्मच डाला है। तेल गर्म होने के बाद एक दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे और दो तीन तेज पत्ते डालेंगे। तो तेज पत्ता और दालचीनी भूनने के बाद जीरा डालेंगे। तो जीरा यहाँ मैंने आधा चम्मच डाला है। तो प्याज डालेंगे तीन। तो बारीक कटे हुए प्याज डाले हैं। तो आप मिक्सी में भी पीस सकते हो, लेकिन मैं आज टमाटर और प्याज मिक्सी में नहीं पीसूंगी। सिंपल तरीके से रेसिपी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसलिए आज मैं मिक्सर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो चलिए प्याज को हमें तीन मिनट तक भूनना है। तो प्याज भी भून चुका है, कलर भी चेंज हो चुका है, ब्राउन कलर हो चुका है प्याज का। तो इसी टाइप में हमें प्याज को भूनना है। फिर डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो दो चम्मच मैंने यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अदरक लहसुन डालने से बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। फिर डालेंगे दो टमाटर की प्यूरी। टमाटर भी मैंने कद्दूकस करके लिए है। टमाटर प्यूरी को भी हम दो मिनट तक भून लेते हैं। टमाटर का कच्चापन जाने तक टमाटर को भूनना है। तो गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। तो दो मिनट होने के बाद देख सकते हो टमाटर और प्याज का भी कलर चेंज हो चुका है। तो हम मसाले डालेंगे। तो लाल मिर्ची पाउडर डाली है एक चम्मच, रेगुलर जो मसाला होता है वो भी डाला है एक चम्मच और गरम मसाला डाला है आधा चम्मच। इस मसाले को भी हम भून लेते हैं टमाटर और प्याज के साथ। तो देख सकते हो मसाले का भी कलर चेंज हो चुका है, पूरी तरह से तेल छोड़ा है टमाटर और प्याज ने। मसाले अच्छे से भून चुके हैं, स्मेल भी बहुत ही अच्छी आ रही है। तो सब मसाले भुनने के बाद इसमें डालेंगे क्रीम। जो घर पर जो दूध के ऊपर मलाई जमती है वही मैंने मलाई ली है। तो आधा कटोरी यहाँ मैंने दूध की मलाई ली है। अगर आपके घर में दूध की मलाई नहीं है तो मार्केट में जो फ्रेश क्रीम मिलती है वही भी आप डाल सकते हो। तो क्रीम डालने से ग्रेवी को बहुत ही रिचनेस आता है, क्रीमी लगती है ग्रेवी, टेस्टी लगती है खाने में। आप मलाई का यूज़ ज़रूर कीजिए, स्किप मत कीजिए। इस मलाई की वजह से तो पनीर की टेस्ट बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगती है। तो मसाले के साथ क्रीम भी भून चुकी है।
तो थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो पानी यहाँ मैंने गरम करके डाला है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, ग्रेवी पकने तक ही थोड़ा सा पानी डालना है। तो ग्रेवी पकने के लिए यहाँ मैंने आधा कप पानी डाला है। कौन सी भी सब्जी हो तो आप गर्म पानी ही डालिए। गर्म पानी डालने से सब्जी टेस्टी लगती है, इसीलिए आप गर्म पानी ज़रूर डालिए। ग्रेवी पकने के लिए हमें ऊपर ढक्कन ढकना है, तो ढक्कन ढक देते हैं तीन चार मिनट तक। ग्रेवी अच्छे से पकने से बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगेगी सब्जी। दो तीन मिनट के बाद देखते हैं ग्रेवी अच्छी सी पक चुकी है, कलर भी चेंज हो चुका है, ग्रेवी ने तेल छोड़ा है। अब हम डालेंगे फ्राई किया हुआ पनीर। तो लास्ट में हम पनीर को डालना है। हल्के हाथों से हमें पनीर को मिक्स करना है। आधा मिनट तक हमें मसाले के साथ पनीर को भून लेते हैं। तो थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पानी मत डालिए, गरम करके पानी को डालना है। जितनी ग्रेवी थिक रहेगी उतनी ही सब्जी अच्छी लगेगी, ज़्यादा पतली नहीं अच्छी लगेगी, इसीलिए पानी थोड़ा सा ही डालिए। स्वादानुसार नमक डालेंगे। सब्जी पकने के बाद गाढ़ी होती है पनीर की सब्जी, इसीलिए पानी थोड़ा सा ही डालिए, ज़्यादा पानी मत डालिए। फिर डालेंगे कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी यहाँ ली है मैंने दो चम्मच, तो क्रश करके डालेंगे। कसूरी मेथी डालने से बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगती है टोफू पनीर की सब्जी। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको कसूरी मेथी पसंद नहीं है तो आप स्किप कीजिए, लेकिन मैं नॉनवेज और पनीर की सब्जी में कसूरी मेथी का यूज़ करती हूँ, बहुत ही टेस्टी लगती है सब्जी। कसूरी मेथी डालने के बाद हम मिक्स करेंगे हल्के हाथों से। पनीर डालने के बाद सिर्फ दो तीन मिनट तक सब्जी को पकाना है, ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, नहीं तो पनीर सब टूटेंगे। दो तीन मिनट पकने के बाद सब्जी गाढ़ी हो जाएगी और स्वाद भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो सब्जी पक चुकी है, ऊपर से हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। तो सब्जी पक चुकी है, चलिए गर्मा गर्म टोफू पनीर की सब्जी सर्व कर लेते हैं। तो टोफू पनीर की सब्जी आप तंदूर रोटी या चपाती या चावल के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगेगी। इस टोफू पनीर सब्जी में मैंने कोई भी ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने रेसिपी बनाई है। घर की ही चीज़ों से टोफू पनीर की सब्जी बनाई है। हम जो रेगुलर पनीर खाते हैं वैसा पनीर नहीं होता है। इस टोफू पनीर में ज़्यादा फैट नहीं होता है, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लगता है पनीर। आप ज़रूर खाने में टोफू पनीर का सेवन कीजिए। पहले भी मैंने बहुत सारी पनीर की रेसिपी बनाकर अपलोड की है, उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली है, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो आप भी ज़रूर घर पे ट्राई कीजिए। बहुत ही सिंपल है, टेस्टी है और हेल्दी भी है।
तो फ्रेंड्स, टोफू पनीर की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो आप भी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कैसी बनी है। अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं अगले नई नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।